नमस्कार आप सभी का, मैं सोनी स्वागत करती हूँ आपका Gyanda IAS Academy के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में। आज हम मई महीने का Current affairs डिस्कस करेंगे। एक से पंद्रह मई का जो Current affairs है वो हम पहले की वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। आज हम 16 से 31 मई का जो Current affairs है उसको क्वेश्चंस के थ्रू हम रिवाइज करेंगे। हम केवल इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को ही यहाँ पर डिस्कस करेंगे विथ नो इरेलीवेंट पॉइंट्स। तो आइए हम शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से किस देश ने पहली बार, निम्न में से किस देश ने पहली बार थॉमस कप 2022 जीतकर इतिहास रचा? Which country created history by winning Thomas Cup 2022 for the first time? इसका आंसर है, इसका आंसर है डायरेक्टली इंडिया। बहुत ज़्यादा चर्चे में रहा है। इंडिया जो है उसने पहली बार थॉमस कप जीता और एक इतिहास रच दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस देश ने उबर कप, उबर कप 2022 जीता? Which country recently won the Uber Cup 2022? इसका आंसर है दक्षिणी कोरिया। दक्षिणी कोरिया जो है उसने उबर कप जीता है। अब आइए हम समझते हैं थॉमस कप और उबर कप क्या है। बेसिकली जो थॉमस कप है और जो उबर कप है या उबेर कप है, ये दोनों ही बैडमिंटन से जो है एसोसिएटेड है। दोनों ही बैडमिंटन में जो है ये, अ, कप जो है खेला जाता है। जो उबर कप होता है वो बेसिकली महिलाओं का बैडमिंटन खिताब है और जो थॉमस है वो पुरुषों का क्या है, बैडमिंटन खिताब है। और जैसे मैंने पहले हमने क्वेश्चन में देखा 2022 में भारत ने पहली बार जो है थॉमस कप जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किस राज्य को तंबाकू नियंत्रण के लिए डब्ल्यू एच ओ पुरस्कार मिला? Which state recently got the या won the W H O award for tobacco control? तंबाकू नियंत्रण के लिए झारखंड, ऑप्शन डी, झारखंड को जो है डब्ल्यू एच ओ ने क्या किया है, अवार्ड दिया है टोबैको कंट्रोल करने के लिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 जीतने वाला पहला हिंदी उपन्यास, which Hindi novel recently won the International Booker Prize for the first time? इसका आंसर है हमारा Tomb of Sand, option B, Tomb of Sand जो है इसका आंसर है। इसके बारे में हम देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 भारतीय लेखिका जो है गीतांजलि श्री, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, भारतीय लेखिका गीतांजलि श्री और अमेरिकी अनुवादक जो है डेजी रॉकवेल, इन दोनों को क्या मिला है, हिंदी उपन्यास जो है टॉम्ब ऑफ सैंड, ये एक ट्रांसलेटेड नॉवेल है, उसके लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जीता है। अब आप कहीं पर बुकर प्राइज पढ़ते होंगे, कहीं पर अंतर्राष्ट्रीय बुकर प्राइज पढ़ते होंगे, तो बेसिकली दोनों में डिफरेंस क्या है वो समझिए। जो अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार है वो बेसिकली जो है अंग्रेजी भाषा के प्रतिष्ठित जो बुकर पुरस्कार का समकक्ष है। जो बुकर पुरस्कार है बेसिकली वो इंग्लिश लैंग्वेज के वर्क्स के लिए, ठीक है। इंग्लिश जो भाषा है, अंग्रेजी जो भाषा है, उसमें जो भी कार्य किए जाते हैं, जो किताबें लिखी जाती हैं, जो भी चीज़ें लिखी जाती हैं, उसमें आपको बुकर पुरस्कार मिलता है। पैरेलली है ना, पैरेलली क्या होता है, जो अदर लैंग्वेजेस हैं, मतलब जो इंग्लिश लैंग्वेज के अलावा जो दूसरे लैंग्वेजेस हैं उनमें आपको क्या मिलता है, उनमें आपको अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार मिलता है। तो बेसिकली ये डिफरेंस है, बुकर पुरस्कार अंग्रेजी भाषा के लिए है और अन्य भाषाओं के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार है। इसके तहत क्या होता है, पचास हजार पाउंड यानी कि 44 लाख जो है रुपए की धनराशि जो है आपको क्या अनुवादक और लेखक को मिलता है। बेसिकली इतना अमाउंट आपको दे दिया जाता है, उसको आपस में आप डिवाइड कर लो ऐसा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली का जो नया उपराज्यपाल किन्हें नियुक्त किया गया, किसे नियुक्त किया गया? Who has been appointed as the new lieutenant governor of Delhi? इसका आंसर है option B, Vinay Kumar Saxena. Next question, Tripura के नए मुख्यमंत्री हैं, who became the new chief minister of Tripura? The answer is option B, इसका आंसर है मानिक साहा। इन्होंने ये विप्लव कुमार जो देव है इनको रिप्लेस किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस संगठन ने भारत के 10 लाख आशा कार्यकर्ताओं को ग्लोबल हेल्थ लीडर्स अवार्ड से सम्मानित किया है? Very important question. Recently which organisation awarded 10 lakh ASHA workers with global health leaders award? तो ऑप्शन ए, ऑप्शन है यहाँ पे विश्व स्वास्थ्य संगठन, विश्व बैंक, यूनिसेफ, संयुक्त राष्ट्र महासभा, बहुत चर्चे में था, आप सबको पता है। डब्ल्यू एच ओ जो है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है, उन्होंने क्या किया है, जो आशा वर्कर्स हैं हमारे यहाँ, इनको सम्मानित किया है किस अवार्ड से? ग्लोबल हेल्थ लीडर्स अवार्ड से। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आयोजित ब्रिक्स 2022 के विदेश मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता किसने की? Who chaired the meeting of foreign ministers of BRICS 2022 held recently? It was China. China ने क्या चेयर किया है फॉरेन मिनिस्टर्स की जो मीट हुई। ब्रिक्स के बारे में आपको बता दूं, ब्रिक्स बेसिकली जो है ग्रुप ऑफ नेशंस है, जिसमें कि Brazil, Brazil, Russia, India, China और साउथ अफ्रीका, ये जो है ये देश शामिल है। ब्रिक्स के बारे में आपको मैं थोड़ा ब्रीफ में बता दूं, एक महत्वपूर्ण समूह है जो दुनिया की प्रमुख उभरती अर्थव्यवस्थाओं को एक साथ लेकर आती है। 41% जो है पॉपुलेशन कंटेन करती है, मतलब करीब विश्व का 41% जो आबादी है इतना इन देशों को मिलाकर है, तो 41% समझ रही है कितना इंपॉर्टेंट ग्रुप है। प्लस अगर वर्ल्ड जीडीपी का देखें तो 24% जो है, जो है ये ब्रिक्स, अ, कंट्रीज के पास है, 24% जीडीपी, 41% पॉपुलेशन है, 24% जीडीपी है। अगर वैश्विक व्यापार का देखें तो 16% से अधिक जो है इनका कंट्रीब्यूशन है वर्ल्ड ट्रेड में। इसमें शामिल देश समय के साथ क्या राजनीतिक, सुरक्षा, आर्थिक और वित्तीय, सांस्कृतिक और लोगों से लोगों के संपर्क के तीन स्तंभों के तहत जो है महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने के लिए एकत्र हुए हैं। Next question we have, Quad leader summit जो है 2022 किस देश में आयोजित हुआ? In which country Quad leader summit 2022 has been held? It is basic Tokyo. Tokyo Japan में जो है क्वाड का जो है लीडर्स समिट हुआ। क्वाड जो कंट्रीज है ये किन देशों को मिलकर बना है? It's Australia, India, Japan and USA. तो these are the Quad countries. ये चार जो है क्वाड कंट्रीज हैं। क्वाड, क्वाड से मतलब क्या होता है? चार। तो इन चार देशों का ग्रुप है ये बेसिकली। इनका समिट अभी टोक्यो जापान में हुआ। समिट मतलब सम्मेलन, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल डे ऑफ बायोडाइवर्सिटी कब सेलिब्रेट किया जाता है? It is twenty second May. Next question, अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करने से पहले एक इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं बता दे रही हूँ। जो अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस 2022 था इस बार का, इसका थीम बहुत इंपॉर्टेंट है। थीम नोट कर लीजिएगा। थीम क्या था? Building a shared future for all life. Building a shared future for all life. अगला क्वेश्चन, हाल ही में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार देश कौन बना? कहने का मतलब है कि जो हमारा जो ट्रेड का जो सबसे बड़ा पार्टनर, जो हम ट्रेड करते हैं बाकी देश के साथ, उसमें अब हमारा सबसे बड़ा पार्टनर कौन है? तो हमारा जो सबसे बड़ा पार्टनर है वो अभी रिसेंटली जो है वो अमेरिका है। अमेरिका चाइना को पीछे करते हुए, पहले चाइना नंबर वन पे था, अभी अमेरिका हो गया है। अमेरिका का जो हमारा जो हम उसके साथ जो हम ट्रेड करते हैं उसकी वैल्यू लगभग हंड्रेड एंड फिफ्टीन पॉइंट समथिंग जो है आपका अप्रॉक्स जो है बिलियन डॉलर जो है हमारा उनके साथ हम ट्रेड करते हैं। और ये जो इसका इंक्रीज भी जो है वो बहुत ज़्यादा है, like for around, around seventy, uh, billion dollar जो है लास्ट ईयर जो है इसमें इजाफा हुआ है, इंक्रीज हुआ है ट्रेड में। तो जो है अमेरिका नंबर वन पे आ गई है, सेकेंड नंबर पे अभी चाइना है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस भारतीय संस्थान ने परम पोरुल सुपर कंप्यूटर का उद्घाटन किया? जो परम पोरुल क्या है, एक सुपर कंप्यूटर है, उसका उद्घाटन किस इंस्टीट्यूट में किया गया? The answer is NIT Tiruchirappalli. Next question, हाल ही में महिला टी ट्वेंटी चैलेंज पुरस्कार किसने जीता? Who won the women's T twenty challenge award recently? The answer is Supernova. Supernova जो है वो तीन बार जो है ये चैलेंज जीत चुकी है और एक, एक बार, अ, ट्रेल ब्लेजर्स ने जीता है, बाकी जो है तीन बार सुपरनोवा ने जीता है। Next question we have Tata IPL 2022 का खिताब किसने जीता? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Who won the Tata IPL 2022 title? It is Gujarat Titans. जो है पहली बार ये टीम शामिल हुई है और फॉर द फर्स्ट टाइम शामिल भी हुई और जीती भी है इसने जो है आईपीएल का टाइटल इस बार का। अब जो ये जो टाटा आईपीएल 2022 है, ये जो था इसका फिफ्टींथ एडिशन था, मतलब पंद्रहवां संस्करण था। आयोजन कहाँ हुआ? भारत में। विजेता है आपके गुजरात टाइटंस, पहली बार आईपीएल में हिस्सा लिया और विजेता बन गए। <clears throat> उपविजेता Rajasthan Royals. Orange cap winner, orange cap winner basically उसको मिलता है जो सबसे ज़्यादा रन बनाता है, जो प्लेयर सबसे ज़्यादा रन बनाता है उसको ऑरेंज कैप मिलता है। वो है Jos Buttler, Rajasthan Royal team से है। पर्पल कैप जो विनर है, जो सबसे ज़्यादा विकेट लेते हैं प्लेयर, उनको मिलता है <clears throat> पर्पल कैप विनर। <clears throat> ये है अपने यजुवेंद्र चहल, ये राजस्थान रॉयल्स टीम से हैं। मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का खिताब मिला है जॉस बटलर को once again. Game changer award भी जॉस बटलर को मिला है। इमर्जिंग प्लेयर का खिताब उमरान मलिक, सनराइजर्स हैदराबाद से हैं ये, इस टीम को बिलोंग करते हैं, उनको मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस फिल्म ने कांस फिल्म फेस्टिवल का पाल्मे डी ओर जीता? Which film recently won the Palme d'Or at the Cannes film festival? ये बेसिकली एक खिताब होता है, वो किसने जीता? तो जो इसका आंसर है triangle of sadness. Triangle of sadness जो है उसको ये पुरस्कार मिला है। और भी जो कैटेगरीज हैं जिसपे जो है कान फिल्म महोत्सव में जो अवार्ड जो लोगों ने जीते हैं, आप जैसे देख सकते हो ट्रायंगल ऑफ सैडनेस मैंने बताया। बेस्ट डायरेक्टर के लिए किनको मिला है, बेस्ट एक्ट्रेस के लिए किनको मिला है, बेस्ट एक्टर कितना किनको मिला है। इतना इंपॉर्टेंट वैसे नहीं, जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो मैं आपको बता दे रही हूँ। जो भारतीय फिल्म निर्माता है सौनक सेन, इनको इनकी जो डॉक्यूमेंट्री है ऑल that breathes, उसके लिए इनको क्या मिला है? सर्वश्रेष्ठ जो है वृत्त चित्र, जो बेस्ट डॉक्यूमेंट्री के लिए इनको अवार्ड मिला है। इसका नाम जो है वो है I D और गोल्डन आई अवार्ड है बेसिकली ये, ये ल नहीं ये द है, द आई डी और, मतलब कि गोल्डन आई अवार्ड किसने जीता है? सौनक सेन की डॉक्यूमेंट्री ऑल दैट ब्रीथ्स जो है उसने जीता है। नेक्स्ट वी हैव आईबीए विश्व महिला मुक्केबाज चैंपियनशिप 2022 में किस मुक्केबाज ने स्वर्ण पदक जीता? Which female boxer won IBA women's world boxing championship? The answer is Nikhat Zareen. Nikhat Zareen जो है वो क्या है? आईबीए विश्व महिला मुक्केबाज जो चैंपियनशिप है बन गई हैं। विश्व का पहला नैनो यूरिया तरल संयंत्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? World's first liquid nano urea plant has been started in which place? It is Kalol, Gujarat. Kalol Gujarat में जो है फर्स्ट लिक्विड यूरिया, बस याद रखिएगा, लिक्विड यूरिया संयंत्र जो है वो कलोल गुजरात में स्टार्ट किया गया है। ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री कौन है? Who became the new prime minister of Australia?
एंथनी एल्बनीज News में बहुत ज़ोरों शोरों से था। एंथनी एल्बनीज जो है वो न्यू प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं ऑस्ट्रेलिया के। Next we have the question, WhatsApp में सुनवाई करने वाला देश का पहला उच्च न्यायालय है। Which high court of the country is the first to have hearing on WhatsApp? WhatsApp पे हियरिंग, ये जो है हमारा मद्रास जो है, मद्रास हाई कोर्ट जो है वो पहला हाई कोर्ट बन गया है व्हाट्सएप में सुनवाई करने वाला। निम्न में से भारतीय गैस एक्सचेंज पर व्यापार करने वाली पहली इकाई कौन सी है? जो इंडियन गैस एक्सचेंज है उस पे जो है फर्स्ट कौन सी जो है इकाई है जो कि ट्रेड कर रही है? तो याद रखिएगा ओएनजीसी जो है, ओएनजीसी जो है वो पहली कंपनी बन गई है जो कि इंडियन गैस एक्सचेंज में ट्रेड करी है। हाल ही में किस मस्जिद में सर्वे के बाद पता चला कि शिवलिंग मिला है? Recently in which mosque Shivling has been found after the survey. Basically हुआ क्या था कि कोर्ट के जजमेंट के तहत जो है कमेटी बनी थी जिसने क्या किया था, वहाँ पर कुछ स्टडी करा था, जिसमें उन्होंने पाया अपने सर्वे में कि जो एक मॉस्क है उसके नीचे क्या है, शिवलिंग मिला है। तो वो कौन सा जो है मस्जिद है? आंसर जामा मस्जिद, ज्ञानव्यापी, अढ़ाई दिन का झोपड़ा, मक्का मस्जिद बहुत News में था, आप सबको भी सुनने में आया होगा। ज्ञानव्यापी जो मॉस्क है उसमें पाया गया है कि जो है उसके नीचे शिवलिंग मिला है। नेक्स्ट वी हैव अप्रैल 2022 में भारत की खुदरा मुद्रास्फीति पिछले आठ सालों का रिकॉर्ड तोड़कर कितनी हो गई? बेसिकली पिछले आठ साल में, आठ, पिछले आठ साल से अभी तक का जो एक समय है उसमें अब तक का हाईएस्ट जो है खुदरा मुद्रास्फीति जो है वो हाईएस्ट कितना है, वो वैल्यू पूछ रहा है। तो आंसर जो है आपका वो है 7.79, ठीक है, 7.79 आंसर है। आठ साल पहले कुछ कभी 8 पॉइंट समथिंग था जो अभी तक का हाईएस्ट है, और इन पिछले आठ सालों में ये जो है 7.79% है, ये हाईएस्ट है। थोड़ा सा इसको समझते हैं हम क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। जो खुदरा मुद्रास्फीति जो दर होता है बेसिकली ये क्या है, इन्फ्लेशन दर को जो है हम स्टडी करते हैं, जो महंगाई होती है, ठीक है। इसको तैयार कौन करता है, तो जो ministry of statistics and programme implementation है, सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय जो है उसमें, उसके अंडर जो एनएसओ जो है काम करती है वो इसको तैयार करती है। अब इसका मतलब समझते क्या होता है, जब एक निश्चित अवधि में वस्तुओं या सेवाओं के मूल्य में वृद्धि के कारण मुद्रा के मूल्य में जो गिरावट दर्ज की जाती है उसे ही मुद्रास्फीति कहते हैं। बेसिकली क्या होगा, अगर जो आपके गुड्स एंड सर्विसेज हैं अगर वो महंगे हो जाएंगे तो इसका मतलब क्या होता है, आपका रुपया कमज़ोर हो गया, तो उसी को हम उसी को मापते हैं इसके थ्रू, ठीक है। मुद्रास्फीति को जब प्रतिशत में व्यक्त करते हैं तो यह महंगाई दर या खुदरा मुद्रास्फीति दर कहलाती है। सरल शब्दों में कहें तो यह कीमतों के उतार चढ़ाव का रफ्तार जो है वो दर्शाती है। जब भी गुड्स एंड सर्विसेज जो हैं वो महंगे होंगे मतलब रुपया कमज़ोर पड़ गया, और जब चीज़ें सस्ती हो जाएगी इसका मतलब क्या है, रुपया स्ट्रॉन्ग बन गया। क्योंकि जब सस्ती हुई मतलब आप कम पैसे में ज़्यादा चीज़ खरीद पा रहे हैं, और जब कोई चीज़ महंगी हो गई तो आप ज़्यादा पैसा लग रहा है कम चीज़ को खरीदने के लिए। ऐसा आप इसको रिलेट कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट जो है देश का फिफ्टी सेकेंड जो है बावनवा टाइगर रिजर्व रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? Country's fifty second tiger reserve Ramgarh Vishdhari wildlife sanctuary is located in which state? It is Rajasthan. Rajasthan में जो है देश का फिफ्टी सेकेंड टाइगर रिजर्व जो है वो रामगढ़ विषधारी जिसका नाम है अभ्यारण्य, वो राजस्थान में है। हाल ही में एलिजाबेथ बॉन्ड किस देश की नई प्रधानमंत्री जो है नियुक्त की गई हैं? जो एलिजाबेथ बॉन्ड है was appointed as new prime minister of which country? It is France. France की जो है वो प्रधानमंत्री बनी है। नेक्स्ट, हाल ही में किस देश ने तत्काल प्रभाव से गेहूं के निर्यात पर प्रतिबंध लगाया है? वेरी इंपॉर्टेंट, कौन, कौन, कौन सा कंट्री है? Which country has recently banned the export of wheat with immediate effect? It is India. हमारे भारत ने क्या किया है, वीट का जो एक्सपोर्ट है उसको जो है बैन कर दिया है तत्काल प्रभाव से। Next, who has been appointed as new chairman of CBSE? केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? It is निधि छिब्बर। जो निधि छिब्बर है वो सीबीएसई के नए जो है चेयरमैन नियुक्त किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2022 में विश्व प्रवासी पक्षी दिवस कब मनाया गया है? On which date world migratory bird day is celebrated? It is fourteenth May, option C, fourteenth May को जो है migratory world migratory bird day celebrate किया गया। सिक्सटीन मई 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर बौद्ध संस्कृति एवं विरासत केंद्र का शिलान्यास किया है? In which place Prime Minister Narendra Modi inaugurated the Center of Buddhist Culture and Heritage? It is Lumbini. Lumbini याद रखेंगे, वहां पर अभी जो है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी उन्होंने वहां पर उस सेंटर का क्या किया, उद्घाटन किया है। हाल ही में किसकी अध्यक्षता में भारतीय कपास परिषद का जो है गठन किया गया है? Recently under whose chairmanship Indian Cotton Council has been formed. Basically cotton man के नाम से फेमस हैं सुरेश कोटक, जिनको जो है मिनिस्टर जो है पीयूष गोयल ने जो है इनको अपॉइंट किया है as the chairman of Indian Cotton Council, भारतीय कपास परिषद का जो है अध्यक्ष इनको नियुक्त किया है। नेक्स्ट, हसन शेख महमूद को किस देश का नया राष्ट्रपति चुना गया? Hassan Sheikh Mohamud has been elected as president of which country? It is Somalia, option C Somalia.
आरबीआई ने बैंकों की उपभोक्ता सेवाओं में सुधार के लिए किसकी अध्यक्षता में समिति का गठन किया है? Under whose chairmanship RBI constituted a committee to review customer service standard. मतलब जो हम जो कस्टमर हैं, जो बैंक के जो हम कस्टमर्स हैं, तो हमको जो सुविधा मिल रही है, जो सर्विसेज मिल रहे हैं, उसको रिव्यू करने के लिए जो है एक कमेटी बनाई है आरबीआई ने। तो किसकी अध्यक्षता में बनी है? It is BP Kanungo. BP Kanungo की जो अध्यक्षता में अभी बनी है एक कमेटी, रिव्यू करेगी जो इन चीज़ों को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रेलवे और किस संस्थान ने, यहाँ पे थोड़ा एरर है, भारतीय रेलवे और किस संस्थान ने जो है भारत का पहला स्वदेशी हाइपरलूप विकसित करने के लिए साझेदारी की है? Indian Railway and which institute have come together to develop first domestic hyperloop. तो हाइपरलूप जो है आईआईटी मद्रास और इंडियन रेलवे मिलके जो है हमारा पहला हाइपरलूप जो है देश का विकसित करने जा रही है। ठीक है, हाइपरलूप ट्रेन क्या होती है? बेसिकली क्या होता है, जो खंभे होते हैं ना, इसके ऊपर एलिवेटेड होता है, मतलब कि इसमें एलिवेटेड एक ग्लास का बोल सकते हैं, एक ट्यूब जैसा होता है, उसमें एक बोगी बोल सकते हैं, एक सिंगल, हाँ, एक सिंगल बोगी जो है वो हवा में तैरती हुई, मतलब वो एलिवेटेड रहती है ना। जैसे कि अभी जो हम ट्रेन्स देखते हैं वो क्या होती है, वो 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 इन टच होती हैं with the you know ground या फिर जो बेस होता है, पर ये क्या होती है, ये इस ट्यूब में जो है हवा में ट्रैवल करती हैं। इसमें घर्षण देखिए, इसमें घर्षण बिल्कुल नहीं होता, टच में बिल्कुल भी नहीं आते, ठीक है। और इसकी स्पीड देखिए 1100 से 1200 किलोमीटर प्रति घंटे तक की होती है। कैन यू इमेजिन, हमारा जो एक नॉर्मल ट्रेन होता है उसकी स्पीड कितनी होती है, और ये 1100 से 1200 जो है इसकी स्पीड है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का पहला लेवेंडर फेस्टिवल किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में मनाया गया? तो जो हमारा जो पहला देश का जो पहला लेवेंडर फेस्टिवल है वो जम्मू कश्मीर में मनाया गया। इसको बैंगनी क्रांति बोलते हैं। तो बैंगनी क्रांति अगर पूछा जाए किससे संबंधित है, then it is related with lavender, lavender cultivation से रिलेटेड है ये। अ, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस या ये सारे जो थे, ये these are the most important facts जो कि 16 से 31 मई के बीच जो भी घटित हुआ है देश में राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, उसका जो है ये, अ, हमने एक ब्रीफ जो है डिस्कशन अभी किया। Thank you very very much. हम नेक्स्ट वीडियो आपका जून का Current affairs लेकर।